आज की यह वीडियो BA First year के फ़र्स्ट सेमेस्टर के छात्रों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और महासंग्राम होने वाली है। जिन भी छात्रों की परीक्षा भूगोल यानी कि Geography की है, उनके लिए वीडियो एक तरीके से बोल सकते हैं बहुत ही ज़रूरी है उनको ये वीडियो देखना, क्योंकि इस वीडियो हम भूगोल के most important question and answer आपको आपको बताने वाले हैं, जो कि आपकी परीक्षा में इस बार आने की उम्मीद है और जो पिछले सालों में कई बार क्वेश्चन रिपीटेड भी हैं और इस बार भी आने की उम्मीद है, वो सारे बताएंगे, क्वेश्चन भी बताएंगे, उसका उत्तर भी बताएंगे, पूरी की पूरी पीडीएफ देंगे। मैं गारंटी दे रहा हूँ, यदि आप पूरा वीडियो देखते हैं तो करीब करीब आपके पचहत्तर में से करीब करीब कम से कम मैं बोल रहा हूँ पचहत्तर में से आपके, ठीक है, पैंतीस से चालीस नंबर पक्के हो जाएंगे सिर्फ और सिर्फ इस एकमात्र वीडियो से। बाकी और भी पक्के हो सकते हैं, लेकिन कम से कम इतने। तो आप लोग देख लीजिए, यहाँ पर भैया प्रथम वर्ष है, सेमेस्टर आपका प्रथम है बीए का, और सब्जेक्ट भूगोल है, प्रश्न पत्र का नाम भौतिक भूगोल यानी कि फिजिकल Geography। तो आते हैं क्वेश्चन पे। पहला प्रश्न है कि आर्द्रता की परिभाषा दीजिए या फिर आर्द्रता से क्या तात्पर्य है, इसके प्रकार बताइए। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये प्रश्न परीक्षा में कई बार रिपीटेड है, तो इसका उत्तर बेसिक पहले समझते हैं, ठीक है। जो पूरा का पूरा वायुमंडल वायुमंडल है, ठीक है, तो वायुमंडल में, ठीक है, जो भी वायुमंडल में विद्यमान, ठीक है, जल वाष्प की आदृश्य मात्रा ही आर्द्रता कहलाती है। यानी कि जो वायुमंडल है, ठीक है, तो वायुमंडल में, ठीक है, कि जो विद्यमान है, क्या विद्यमान है, जल वाष्प, ठीक है, जो कि अदृश्य है, मतलब देखा नहीं जा सकता है, महसूस, मतलब कि थोड़ा बहुत बहुत ज़्यादा अदृश्य है, ठीक है, उसकी जो मात्रा होती है उसे ही आर्द्रता कहा जाता है, ठीक। बाकी ये सिंपल सी परिभाषा हो गई, इसके तीन प्रकार होते हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे कितने होते हैं आर्द्रता के तीन प्रकार, ठीक है। ये बेसिक सा उत्तर हो गया। बाकी उत्तर आप धीरे धीरे यहाँ पर जैसे उसको कभी कभी ओस आपने देखा है, ओस कोहरा, ठीक है, ये उसी का उसी से संबंधित है, ठीक है। और ये जो आर्द्रता है ना, ये क्या होता है कि जब मान लीजिए कि ज़मीन पे जल रहता है फिर नीचे रहता है, तो वो क्या होता है, धीरे धीरे वो वाष्प बनकर, ठीक है, वो धीरे धीरे कहाँ चला जाता है, वायुमंडल में ही चला जाता है, ठीक है। तो ये सब आपको इसमें पढ़ना होगा और बेसिक सा परिचय मैंने आपको दे दिया, बहुत ही सिंपल सा। बाकी आप उत्तर यहाँ पर डिटेल में पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और आप सभी के पेपर होने वाले हैं जल्द, इसलिए हम ज़्यादा मतलब कि क्वेश्चन पे मतलब उत्तर पे ज़्यादा हम मतलब कि डिटेल में आपको नहीं समझाएंगे, बाकी आप लोग समझ लेंगे, बेसिक हम परिचय दे देंगे, बाकी आप लोग स्मार्ट हैं, समझ जाएंगे खुद ही, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया कि प्रमुख परतदार चट्टानों का उल्लेख कीजिए, यानी कि जो प्रमुख परतदार चट्टानें होती हैं वो कौन-कौन सी हैं उनके बारे में बताइए। तो याद रखेंगे प्रमुख परतदार जो चट्टानें हैं वो आपके समस्त निम्नवत हैं। पहले ये चूना पत्थर, ठीक है, यह कैल्शियम कार्बोनेट का निक्षेप होता है, या चूर्ण विहीन चट्टान होती है। क्या होती है? चूर्ण विहीन, मतलब इसमें चूर्ण नहीं होता, छोटे छोटे पार्ट नहीं होते, ठीक है।
इसका निर्माण जैविक पदार्थों अथवा रासायनिक अवक्षेप से होता है। इसमें पाया जाने वाला मुख्य खनिज, ठीक है, कैल्फास, ठीक है, कैल्साइट है। इस बात को ध्यान रखेंगे, इसमें जो खनिज पाया जाता है वो है कैल्साइट। और इसके अलावा, ठीक है, क्वार्टज, ठीक है, फेल्सपार, चीका आदि खनिज पाए जाते हैं। तो ये परिचय लिखेंगे। और ये जो अधिकतर वो मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, बिहार, गुजरात में पाया जाता है। और बलुआ पत्थर, ठीक है, ये है अगला चट्टान, ठीक है, प्रमुख, ये भी हाई लेवल का कोई मतलब कि इसका पार्ट है, कभी कभी आ जाता है बलुआ पत्थर के बारे में बताइए, ठीक है। तो यहाँ पे आपके एक क्वेश्चन के साथ तीन तीन क्वेश्चन क्लियर हो रहे हैं। जैसे क्वेश्चन आ जाए चूना पत्थर किसे कहते हैं, ठीक है, चूना पत्थर क्या है, तो आप वहाँ पर लिखेंगे एक प्रकार की परत होती है। बलुआ पत्थर आ गया, ठीक है, और कालगा, ठीक है, काग्लोमरेट, ठीक है, काग्लोमेरेट, ये भी एक चट्टान है। तो आपकी परीक्षा में ऐसे प्रश्न आएगा कि प्रमुख जो परतदार चट्टानें होते हैं उनके नाम लिखिए, ठीक है। और अगली जो बहुत ही पॉपुलर चट्टान जिसका नाम है शैल चट्टान, ये प्रश्न परीक्षा में कई बार आया है, ठीक है। तो जो शैल चट्टान होती है ये मिट्टी की सबसे बारीक कण वाली परत शैल होती है, ठीक है, मिट्टी की सबसे बारीक कण वाली परत शैल होती है जिसको हम शैल के नाम से जानते हैं। इनके कण बहुत बारीक होते हैं, मतलब बहुत छोटे-छोटे होते हैं, ठीक है, इनके जुड़ने के बीच में कोई रिक्त स्थान नहीं होता है। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न परीक्षा में कई बार रिपीटेड है, इस बार भी आने की उम्मीद है, ठीक है। अगला प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि अवसादी जो शैल होती हैं उनकी विशेषताएं लिखें। तो अवसादी शैलों की विशेषताओं में नंबर एक पे है, अवसादी शैलों में जीवाश्म तथा वनस्पति के अवशेष पाए जाते हैं, ठीक है, किस चीज़ के? जीवाश्म तथा वनस्पति के अवशेष यानी कुछ कण पाए जाते हैं। ये चट्टानें, ठीक है, अस्तरित होती हैं क्योंकि इनका निक्षेप परतों में होता है। दो परतों को विभाजित करने वाला तल, ठीक है, सस्तर तल कहलाता है। और अगला है परतदार चट्टानें, ठीक है, प्रवेश या सरंध्री होती हैं क्योंकि इसका जो निर्माण है छोटे बड़े कणों के सम्मिश्रण से होता है, मतलब छोटे भी कण होते हैं बड़े होते हैं, उनको एक तरीके से मिला के या फिर संयोग से मिश्रण करके बनाया जाता है, ठीक है, ये भी प्रमुख विशेषता हो गई। अगली विशेषता की कोमल अवसादी शैलों में संपीड़न द्वारा हल्के मोड़ उत्पन्न हो जाते हैं। यही कारण है कि परतदार चट्टानें सामान्यतः क्षैतिज अवस्था में बहुत कम पाई जाती हैं, ठीक है। तो इस तरह कुछ विशेषताएं तैयार कर लेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न एग्जाम के लिए, इस बात को ध्यान रखेंगे। हमने यही प्रयास किया है कि इस वीडियो में वही सारे क्वेश्चन रखने का जो आपके पिछले सालों में कई बार रिपीटेड है और इस बार आने की उम्मीद है, बस हमने यही प्रयास किया है। अगला प्रश्न है कि भू अभिनति अथवा भूसन्नति क्या है, ठीक है। भूसन्नति कभी ज़्यादा आता है कि भैया भूसन्नति की परिभाषा दीजिए और इसके विशेषताओं के बारे में भी है। तो चलिए पहले परिभाषा जानते हैं फिर विशेषता भी जानेंगे।
उत्तर लिखेंगे कि साधारण अर्थ में भू अभिनति का तात्पर्य जल पूर्ण गर्त से किया जाता है, जिसमें तलछट का जमाव हो रहता है, जिस कारण उसकी तली में निरंतर नीचे धंसाव हो, होता रहता है। परिणाम स्वरूप अधिक गहराई तथा अवसादों का जमाव हो जाता है। भू अभिनति लंबा, संकरा तथा उथला जलीय भाग होती है, जिनमें तलछटीय निक्षेप के साथ साथ तली में धंसाव होता है। मतलब कि जब आप जाएंगे वहाँ पर तो एक तरीके से बोलते नहीं, थोड़ा थोड़ा पानी रहता है, तो आप जब जाएंगे उसमें तो आपका पैर धंसने लगता है, वो वाला प्रोसेस, ठीक है। वास्तव में या फिर वस्तुतः भू अभिनत की तली में पर काफ़ी अधिक गहराई तक चल तलछट का निक्षेप होता है और ये निक्षेप मुख्यतः नदियों द्वारा किया जाता है। तो इस प्रकार छोटी सी परिभाषा लिखेंगे और इसकी परिभाषा अलग-अलग विद्वानों के द्वारा प्रस्तुत की गई है, तो आप चाहें तो ये लिख देंगे या फिर अन्य परिभाषा भी लिख सकते हैं। तो चलिए बेसिक यानी छोटी परिभाषा सबसे जानते हैं भू सन्नति की या फिर भू अवनति की। तो भू अवनतियाँ के जलीय भाग होते हैं जिनमें लगभग निरंतर अवसाद का जमाव होता रहता है। तो ये परिभाषा आप चाहे याद करेंगे। अगली परिभाषा याद कर सकते हैं कि भूसन्नत वे उथले जलीय भाग हैं, यही याद करिएगा। भूसन्नति जो है वे उथले भाग हैं, उथले कौन से भाग हैं? जलीय भाग हैं, जिनमें तलछटीय निक्षेप के साथ ही उनकी तलियां भी धंसी रहती हैं। तलियां मतलब कि आपके जो पैर हैं या फिर कुछ भी धपाएं मान जाएगा तो और धंसने लगेगा, ठीक है, तो उसको ही कहेंगे। और भूसन्नति की जो विशेषताएं हैं जो कि आपके समस्त प्रस्तुत हैं। पहला विशेषता है कि भूगर्भिक क्रियाओं के कारण अनेक आकार प्रकार विस्तार एवं स्थिति में परिवर्तन होता रहता है। दूसरी है कि ये भूगर्भिक इतिहास के कई युगों में पाई जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे कि विशेषता महत्वपूर्ण प्रश्न है, तैयार कर सकते हैं आप लोग। अगला बहुत ही हाई लेवल का जो कि हमेशा आता है, इस बार भी आएगा। भूकंप से आप क्या समझते हैं, भूकंप की परिभाषा बताइए और इसके प्रकार बताइए, ठीक है। तो भूकंप की परिभाषा अलग-अलग विद्वानों के अनुसार अलग-अलग है, आप अपने अनुसार भी लिख सकते हैं। तो एक प्रमुख विद्वान है जिनका नाम है फेलिस, ठीक है, फेलिसबरी, इन्होंने इसकी परिभाषा दी है भूकंप की कि प्राकृतिक कारणों से जब पृथ्वी की सतह कांपने लगती है तो उसे भूकंप कहते हैं। मान लीजिए कि कोई बाढ़ आ गई या फिर कुछ उस तरह का अचानक से, ठीक है, मतलब कि ये सभी कुछ भूकंप की बात हो रही है, लेकिन हम बाढ़ की बात इसलिए कह रहे हैं क्योंकि भाई कुछ चीज़ें होती हैं प्राकृतिक आपदाएं होती हैं और कुछ मानवीकृत आपदाएं होती हैं। तो ये आपदा बाढ़ हो गई, ठीक है, और भूकंप हो गया, ठीक है, और आपका ज्वालामुखी हो गया, ये सब क्या है एक तरीके से बोल सकते हैं प्राकृतिक आपदाएं हैं, ठीक है। और भूकंप भी एक तरीके का ना प्राकृतिक आपदाओं के अंतर ही गत आता है, ठीक है। यानी कि जो भगवान करते हैं एक तरीके से प्राकृतिक कारणों से जब पृथ्वी सतह कांपने लगती है, भगवान जब मतलब कि भूकंप जब आता है तो क्या होता है, कुछ ऐसी प्राकृतिक समस्याएँ जो पृथ्वी को हिला देती हैं या फिर पृथ्वी हिलने लगता है, ठीक है, उसको हम कहेंगे भूकंप। ठीक है, पृथ्वी की सतह जब कांपने लगती है तो उस प्रोसेस को हम कहेंगे भूकंप, और ये कुछ प्राकृतिक कारणों की वजह से होता है। ठीक है, और अगली लिख सकते हैं कि मानव के लिए धरातल के धक्के खाना या कंपन द्वारा हिलना ही भूकंप है। मेरे अनुसार पहला ही तैयार कर लेंगे, प्राकृतिक कारणों से पृथ्वी जो सतह जो होती है, पृथ्वी कपने लगती है, उसे भूकंप कहेंगे। भूकंप के कई सारे प्रकार हैं, ठीक है, आप अपने अनुसार लिख सकते हैं, लेकिन इसको मुख्यतः दो भागों में डिवाइड किया गया है। भूकंप के प्रकारों में पहला है मानवीय क्रियाओं से उत्पन्न भूकंप, दूसरा है प्राकृतिक कारणों से उत्पन्न भूकंप, यानी कि दो प्रकार के भूकंप होते हैं, ठीक है। पहला ठीक है, मानवीय, दूसरा प्राकृतिक है। आप चाहे पहले ये लिख दीजिए, चाहे वो लिख दीजिए, इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। ज्वार भाटा बहुत ही महत्वपूर्ण और टॉप लेवल का क्वेश्चन है, इसका उत्तर जानिए। महासागरीय जल में अनेक प्रकार से गतियाँ होती हैं, ठीक है, जिनमें ज्वार भाटा का अपना अलग महत्व है, ठीक है। यानी कि जो महासागर यानी कि जो सागर होता है या फिर समुद्र होता है, उसमें जो जल होता है, ठीक है, उनमें अनेक प्रकार की गतियाँ होती हैं, ठीक है, जिनमें ज्वार भाटा का अपना अलग महत्व होता है, क्योंकि इसके द्वारा सागर का समस्त जल प्रभावित हो जाता है, यानी कि उस पर बहुत प्रभाव पड़ता है ज्वार भाटा से, ठीक है। सामान्य तौर पर माना जाता है कि सूर्य तथा चंद्रमा के आकर्षण बल के कारण महासागरीय जल के ऊपर उठकर आगे बढ़ने को ज्वार तथा नीचे गिरकर पीछे हटने को भाटा कहा जाता है। कि मान लीजिए कि जब सूर्य तथा चंद्रमा का कुछ आकर्षण बल होता है, मतलब कि ये प्रोसेस होता है, ठीक है, तब क्या होता है, जल अचानक से बोलते हैं ना कि ऊपर उठ जाता है, ठीक है, तो उसको कहेंगे ज्वार। और जब पानी ऊपर उठ मतलब उछल जाएगा उसको कहेंगे ज्वार, उसके बाद वो नीचे आएगा तो उसको कहेंगे भाटा, ठीक है। जब नीचे आएगा तो वो काफ़ी दूर तक फैल जाएगा तो उसको कहेंगे भाटा। तो ये प्रोसेस होता है ज्वार भाटा का, ठीक है। महासागरीय निक्षेप किसे कहते हैं, ये इतना महत्वपूर्ण है, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं। महासागरीय संसाधन किसे कहते हैं, ठीक है, ये भी कभी कदार आता है तो इसका उत्तर जान लीजिए। महासागरों की सतह से तली तक विद्यमान जैविक तथा अजैविक तत्वों को जिनका प्रयोग मानव अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए करता है या करेगा, सागरीय संसाधन कहा जाता है। सागरीय संसाधन इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि उनका पुनः निर्माण संभव है, ठीक है। क्या है, मतलब कि एक बार कुछ गड़बड़ हो जाए तो पुनः निर्माण संभव है, ओके। तो इस प्रकार लिखेंगे उसका उत्तर। और अगला बहुत ही हाई लेवल का, क्योंकि कई बार प्रश्न ये मैंने देखा है कि प्रवाल भित्ति से जुड़ा आया है, तो इसका परिभाषा जान लेते हैं। प्रवाल जो है महासागरों में मिलने वाली चूने की एक ऐसी चट्टान होती है, ठीक है, जो मूंगे या कोरल पालिप्स नामक सागरीय जीवों के कंकाल से निर्मित होती है, ठीक है। ठीक है, पालिप्स नामक सागरीय कुछ जीव होते हैं, उनके कंकाल से बनती है, ठीक है। महासागरों में समूह में एक ऐसा स्थान, महासागरों में समूह में एक ही स्थान पर असंख्य मूंगे निवास करते हैं, ठीक है। और प्रवाल एक जीव होता है जो अपने चारों ओर एक चूने का खोल बना लेता है, ठीक है। और यह अपना भोजन सागरीय जल से प्राप्त करता है, मतलब जो सागर के जल होते हैं उसी से ये अपना भोजन प्राप्त करता है, ठीक है, ओके। और परंतु जब एक प्रवाल मर जाता है तो उसे खोल के ऊपर दूसरा प्रवाल अपना खोल बनाने लगता है, ठीक है। इस प्रश्न का जो मेन उत्तर है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, कितना आपको याद रखना है, ठीक है। यहाँ से सुनिए, ठीक है। जब एक प्रवाल, एक प्रवाल मतलब कि समुद्र में रहने वाला जीव है आप कह सकते हैं, जब एक प्रवाल मर जाता है, ठीक है, तो उसके खोल के ऊपर दूसरा प्रवाल जो है वो अपना खोल बनाने लगता है, ठीक है। जब मर जाता है तो उसके खोल के ऊपर उसका जो ऊपरी पार्ट रहता है उस पर वो अपना ठीक है, अपना खोल है वो बनाने लगता है और धीरे धीरे एक एक करके अनेक प्रवाल बढ़ जाते हैं, मतलब कि बहुत सारे प्रवाल हो जाते हैं। और इस क्रिया के लंबे समय में जो ये प्रोसेस होता है ये बहुत ही लंबे समय तक होता है, ठीक है। और लंबे समय में एक विस्तृत भित्तियाँ बन जाती हैं, यानी कि बहुत सारी भित्तियाँ हो जाती हैं, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम कहेंगे प्रवाल भित्ति, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे प्रश्न का उत्तर, बहुत ही सिंपल सा समझा दिया, I hope समझ में आ गया। एटाल किसे कहते हैं, कभी कदार आने वाला क्वेश्चन आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। प्रतिचक्रवात किसे कहते हैं, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको ध्यान रखेंगे। प्रतिचक्रवात जो है ना वो प्राकृतिक, ठीक है, प्राकृतिक तथा विशेषताएं चक्रवात के पूर्णतया विपरीत होती हैं। प्रतिचक्रवात की जो प्रकृति है और इसकी जो विशेषता है चक्रवात के पूर्णतया विपरीत यानी कि उल्टा होती है, ठीक है। इसके केंद्र में उच्च वायुदाब का केंद्र होता है, जबकि परिधि की ओर निम्न वायुदाब पाया जाता है। इसके कारण हवाएं केंद्र में परिधि की तरफ प्रभावित होती हैं, मतलब किस तरफ, जिस तरफ केंद्र बनाया जाता है उसी तरफ जो है, ठीक है, वो हवाएं जो है प्रभावित होने की बहती हैं, ठीक, मतलब जाती हैं। भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में, जहाँ पर भूमध्य रेख क्षेत्र जो भी हैं, ठीक है, उसमें प्रतिचक्रवात का सर्वथा अभाव पाया जाता है, ठीक है। किंतु उपोष्णकटिबंधीय उच्च वायुदाब वाले क्षेत्रों में सर्वाधिक प्रतिचक्रवातों की उत्पत्ति होती है, ठीक है, ओके। और प्रतिचक्रवात में वाताग्र नहीं बनते हैं तथा इनमें चक्रवातों के विपरीत मौसम साफ एवं सुहावना रहता है और आकार की दृष्टि से ये गोलाकार या वी आकार के हो सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे प्रतिचक्रवात का थोड़ा सा परिचय। बाकी प्रश्न कभी कभी मतलब कि ये मान लीजिए कि पिछले साल ये प्रश्न नहीं आया था, उससे पिछले साल आया था, ठीक है।
सागरीय लवणता, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको भी तैयार कर लेंगे। प्रोफेसर सवेंद्र सिंह और ये प्रमुख विद्वान हैं, इनका मानना है कि जो सागरीय लवणता है, सागरीय जल के भार एवं उनमें घुले हुए पदार्थों के भार के अनुपात को सागरीय लवणता कहते हैं। फिर से सुनिए, जो सागर होता है उसका जो जल होता है, उसका जो भार होता है, जो जल का, ठीक है, और उसमें जो घुले हुए पदार्थ होते हैं, ठीक है, उस भार का जो अनुपात होता है उसको ही सागरीय लवणता कहते हैं। सिंपल सी परिभाषा, महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे। सागरीय जल के तापमान को स्पष्ट कीजिए, कभी कदार आता है, हमेशा नहीं आता, इग्नोर कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं, उत्तर और क्वेश्चन और उत्तर दोनों है। अगला है कि तरंग किसे कहते हैं, ये महत्वपूर्ण है। पवन के सतत प्रवाह तथा अन्य शक्तियों के कारण सागरीय जल में संचलन या गति उत्पन्न होती है। पवन के सतत प्रवाह से, यानी कि जो हवा होती है उसके बार बार चलने से क्या होता है, बार बार होने से एक हवा मतलब प्रवाह बनने लगता है, मतलब कि जल की वजह से वो और भगने लगता है, ठीक है, प्रवाह होने लगता है एक दिशा के लिए। तथा अन्य शक्तियों के कारण सक्रिय जल में संचलन या गति उत्पन्न हो जाती है। भाई जब ये होगा तो उसमें कुछ पावर आएगा, शक्ति आएगी, तो इसकी वजह से जो सागर का जल होता है उसमें संचलन या फिर गति, मतलब कि गति बन जाती है। भाई जब कोई हवा बहेगी तो उसमें गति तो रहेगी, ठीक है, तो वह गति उत्पन्न हो जाती है। इन शक्तियों के प्रभाव से, इन शक्तियों के प्रभाव से कभी सागरीय जल आगे बढ़ता है तो कभी पीछे हटता है, ठीक है, मतलब कि जब हवा जिस दिशा में चलेगी उसी दिशा में सागर का जल भी चलेगा, ठीक है। वह नदी के जल की तरह अपना स्थान नहीं छोड़ता है, वरन सागरीय जल के आगे बढ़ने तथा पीछे हटने में सागरीय जल के कण अपने ही स्थान पर वृत्ताकार रूप में संचलन करते हैं। सागरीय जल के क्रमिक रूप से उठने तथा गिरने को तरंग कहते हैं, ठीक है। महासागरीय धाराएं किसे कहते हैं, ये भी महत्वपूर्ण, इसको भी तैयार कर लीजिएगा, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। भ्रंशन किसे कहते हैं, ये इग्नोर भी कर सकते हैं, कभी कदार आता हमेशा नहीं आता। अपवाह प्रतिरूप ये भी कभी कदार आता हमेशा नहीं आता, पढ़ भी सकते, इग्नोर कर सकते हैं। लेकिन ये क्वेश्चन जब जब परीक्षा हुई भूगोल की, ज्योग्राफी की, उसमें आया ही आया है। चक्रवात किसे कहते हैं, तो सामान्य रूप से चक्रवात निम्न वायुदाब का केंद्र होता है, जिसके चारों तरफ सकेंद्रीय सम वायुदाब रेखीय विस्तृत होती हैं तथा केंद्र से बाहर की ओर वायुदाब बढ़ जाता है। परिणामस्वरूप परिधि से केंद्र की ओर हवाएं चलने लगती हैं। पृथ्वी के घूर्णन के कारण इनकी दिशा उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुई के विपरीत तथा दक्षिणी गोलार्ध में अनुकूल होती है। जलवायु तथा मौसम में चक्रवातों का पर्याप्त महत्व होता है, क्योंकि इनके द्वारा किसी भी स्थान की वर्षा तथा तापमान को प्रभावित करते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का मतलब ये चक्रवात की हम आपको फोटो दिखा दे तब आपको समझ में आएगा, ठीक है। आपने कभी नदी में या समुद्र में या फिर किसी चीज़ नहर वहर में आपने देखा होगा इस प्रकार का मतलब गोला गोला पे हो जाता है, ठीक है, ठीक है। तो यही होता है चक्रवात, ठीक है। इसकी परिभाषा भी जान लीजिए। चक्रवात है ना, तब बनता है जब गर्म नम हवा समुद्र के ऊपर उठती है। जब गर्म और नम हवा समुद्र के ऊपर उठती है तब चक्रवात बनता है, ठीक है।
समुद्र की सतह के पास कम हवा रहती है क्योंकि यह हवा ऊपर उठती है और इससे दूर चली जाती है, इसलिए जैसे ही गर्म हवा ऊपर उठती है ये नीचे के वायुदाब का एक क्षेत्र बनाती है, फिर उच्च दाब वाले क्षेत्रों से हवा कम दबाव वाले क्षेत्रों में धकेलती है, ठीक है। तो इस प्रोसेस को कहेंगे चक्रवात। ओके, अगला प्रश्न है कि वर्षा के प्रकार बताइए, ठीक है। तो वर्षा के तीन प्रकार यहाँ पर दिए गए हैं। पहला है संवहनीय वर्षा, दूसरा है पर्वतीय वर्षा और तीसरा है चक्रवातीय वर्षा, ठीक है। चक्रवातीय वर्षा ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे, परीक्षा में कई बार रिपीटेड है तो ध्यान से याद रखेंगे, ठीक है। भौतिक भूगोल का विषय क्षेत्र हंड्रेड परसेंट प्रश्न आएगा क्योंकि आपके ये सिलेबस से संबंधित है, ठीक है। ज्वालामुखी क्या है, आप सभी को मालूम है कि ज्वालामुखी क्या है। ज्वालामुखी के शाब्दिक अर्थ में यह भ्रम होता है कि ज्वालामुखी से आग की लपटें बाहर निकलती हैं। वास्तव में ज्वालामुखी से निकलने वाली ज्वलनशील गैसों के कारण आग की लपटों का भ्रम हो जाता है। कुछ लोग ज्वालामुखी का मतलब या फिर अभिप्राय ज्वालामुखी के निःसृत लावा के जमाव से उत्पन्न शंक्वाकार पर्वत से लगाते हैं, किंतु यह गलत है। वास्तव में ज्वालामुखी शंकु या पर्वत तो ज्वालामुखी क्रिया का परिणाम या प्रतिफल है, ठीक है। ज्वालामुखी भूपटल के वे छिद्र हैं जिनसे भूगर्भ का मैग्मा आदि पदार्थ उद्गार के रूप में बाहर निकलता है, ठीक है। तो मतलब जो ज्वालामुखी है इसमें क्या होता है, इसमें एक तरीके से आग के जो लावा है, ठीक है, ठीक है, और मैग्मा, ये सारे जो पदार्थ हैं वो निकलते हैं, ठीक है। और ज्वालामुखी प्रायः एक गोलाकार छिद्र होता है, ठीक है, और जिसमें आग के गोले निकलते हैं, इस बार इस प्रकार आप लिख सकते हैं, ठीक है। सिंपल सी परिभाषा, बहुत हार्ड लेवल का क्वेश्चन है। जैवमंडल बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन परीक्षा में आएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है। पृथ्वी के, की उत्पत्ति से संबंधित दो सिद्धांत, ये भी क्वेश्चन हाई लेवल का पढ़ लीजिएगा, उत्तर भी आपके समझता है। चट्टान किसे कहते हैं, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है, तैयार कर लीजिएगा। चट्टान के प्रकार, ये भी कई बार परीक्षा में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। चट्टान और चट्टान के प्रकार, फोर तप, ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। चक्रवात व प्रतिचक्रवात में अंतर और दोनों की परिभाषाएं तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। और बल का स्तूप कभी कदार आता है, भू संतुलन ये हमेशा आता है, इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा। हाई लेवल का क्वेश्चन भू संतुलन, उत्तर आपके समस्त है, ठीक है। समय नहीं है ज़्यादा इसलिए हम आपको एक्सप्लेन ज़्यादा नहीं कर पाएंगे। अपक्षय भी कई बार आया प्रश्न है, वायु रास कभी कदार आता है तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। वी आकार की घाटी हमेशा प्रश्न आता है, जिसको तैयार कर लीजिएगा। गोखुर झील ये कभी कदार आता है, टर्न झील ये भी कभी कभी कदार आता है, ठीक है। फियोर्ड तट ये भी कभी कदार आता है, लटकी घाटी ये पिछले साल तो पिछले साल आया था, इसको तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। तो इस प्रकार आपको क्वेश्चन को तैयार जरूर कर लेना है, ठीक है। भू पपर्टी क्रफ्ट ये कई बार आया क्वेश्चन, तो इसको तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। जड़ों, ठीक है, जलोढ़ पंख ये कभी कदार आता है। भू सन्नत के बारे में मैंने ऊपर बताया ही, ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा। बायोम या फिर जियोम ये भी कभी कदार आने वाला क्वेश्चन हो तो आप इसे पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। तो कुल मिला के इस वीडियो में जो जो मैंने आपको बताए हैं क्वेश्चन कि ये आए हैं पिछले साल, इस बार भी आने की उम्मीद है, तो उनको जरूर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। बाकी के आप इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन हम पूरी की पूरी पीडीएफ आपको व्हाट्सएप पे और Telegram पे प्रोवाइड करा देंगे, जो भी छात्र में मैसेज करेंगे। बाकी आप अपने अनुसार से तैयारी कर लीजिएगा। जो छात्र में मैसेज करेंगे उनको हम पिछले साल का भी एक मॉडल पेपर प्रोवाइड करा देंगे, तो उनको जानकारी हो जाएगी कि क्वेश्चन पेपर किस प्रकार का आता है और उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।